Hello friends, welcome back to Edu hub. Edu hub online classes के अंदर आपका स्वागत है दोस्तों। वेरी वेरी गुड मॉर्निंग दोस्तों। I wish आप सब अच्छे होंगे दोस्तों, और जो मेरी नई क्लास है उसके लिए आप प्रिपेयर होंगे दोस्तों। ठीक है, तो आज जो हमारी क्लास है दोस्तों वो है राजसमंद जिले के ऊपर। हम राजस्थान जिले दर्शन, राजस्थान का जो जिला है उसके ऊपर हम एक एक करके रोज एक जिला कंप्लीट कर रहे हैं दोस्तों। जैसे ही ये सारे जिले कंप्लीट हो जाएंगे दोस्तों, उसके बाद जो है कम से कम 300 जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं पूरे राजस्थान जिला दर्शन से, उन सबको भी हम इसमें देखने वाले हैं दोस्तों। इसलिए ही मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि आप राजस्थान के जितने भी जिला दर्शन मैंने अभी तक पढ़ा दिए हैं और जो भी मैं पढ़ा रहा हूं उनको पूरा पूरा देखें, तभी आप आगे के क्वेश्चन सॉल्व कर पाएंगे। और मेरे साथ जैसे ही कंप्लीट होगा आपका ये राजस्थान जिला दर्शन, आपका ये पूरा का पूरा जो क्लास है ये भी कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद इस राजस्थान जिला दर्शन में से अगर कोई भी क्वेश्चन आता है दोस्तों तो आप एकदम सही कर पाओगे, इसकी गारंटी मैं लेता हूं दोस्तों, क्योंकि मैं जो पैसे पढ़ा रहा हूं, अगर आपने मेरा पूरा वीडियो देखा है दोस्तों तो आई बेट कि आप एग्जाम के अंदर सारे क्वेश्चन सही ही करके आओगे दोस्तों। ठीक है, तो आज हम स्टार्ट करते हैं राजसमंद जिला। राजसमंद जिले को पढ़ने से पहले हम दोस्तों तीन पॉइंटों पे डिस्कस करेंगे। क्या क्या? राजसमंद का हम जनरल परिचय देखेंगे, जनरल इंट्रोडक्शन जिसको बोलते हैं। राजस्थान के जो राजसमंद के जो स्थान विशेष हैं उनके बारे में देखेंगे, और नवीनतम और महत्वपूर्ण जो फैक्ट हैं राजसमंद जिले के उनके ऊपर हम डिस्कस करेंगे दोस्तों। ठीक है, तो हम क्या क्या पॉइंट पे डिस्कस करेंगे दोस्तों? राजसमंद का परिचय, राजसमंद के स्थान विशेष और राजसमंद के जो नवीनतम तथ्य है उन सबके ऊपर हमारा डिस्कशन रहेगा दोस्तों। तो हम स्टार्ट कर रहे हैं राजसमंद का परिचय। तो देखो, राजसमंद जिले की जो आकृति है वो तिलक के समान है। तिलक, जो तिलक होता है उसके समान राजसमंद जिले की आकृति है दोस्तों। राजसमंद को राजनगर भी कहा जाता है दोस्तों। राजसमंद की स्थापना 1676 में महाराजा राज सिंह ने, किसने किया है? महाराजा राज सिंह के द्वारा किया गया है। और नगर का नाम राजनगर रखा गया था और बाद में इस नगर का नाम राजसमंद हो गया दोस्तों। तो क्या क्या हमने पढ़ा? पहला हमने ये देखा राजसमंद जो जिला है उसकी आकृति कैसी है? तिलक के समान उसकी आकृति है दोस्तों।
राजसमंद को राजनगर भी कहा जाता है। राजसमंद की स्थापना 1676 में महाराजा राज सिंह के द्वारा किया गया। किसने किया? 1676 में महाराजा राज सिंह ने किया। इसलिए ही जो नगर का नाम है वो पहले राजनगर रखा गया। राज सिंह के नाम पर राजनगर रखा गया और बाद में इसका नाम राजसमंद हो गया दोस्तों। क्लियर है? आगे देखो, राजसमंद का प्रसिद्ध नृत्य कौन सा है? डांग नृत्य राजसमंद का प्रसिद्ध नृत्य है दोस्तों। क्लियर है दोस्तों? हमने अभी देखा है राजस्थान राजसमंद का परिचय। हम पढ़ रहे हैं दोस्तों राजस्थान जिला दर्शन। राजस्थान जिला दर्शन में आज हम राजसमंद जिले के ऊपर डिस्कस कर रहे हैं। राजसमंद जिले की कुछ विशेषताएं हमने देखी। पहला कि राजसमंद का जो जिला है दोस्तों वो तिलक की आकृति का है दोस्तों। राजसमंद को राजनगर भी कहा जाता है। राजसमंद की स्थापना 1676 में महाराजा राज सिंह के द्वारा किया गया। ठीक है, किसके द्वारा? महाराजा राज सिंह के द्वारा किया गया। इसलिए ही इस जिले का नाम जो है राजनगर पड़ा। बाद में राजनगर से इस जिले का नाम राजसमंद हो गया दोस्तों। क्लियर है? राजसमंद का जो प्रसिद्ध नृत्य है दोस्तों वो है डांग नृत्य। राजसमंद का प्रसिद्ध नृत्य कौन सा है? डांग नृत्य जो है वो प्रसिद्ध नृत्य है दोस्तों। राजसमंद के स्थान विशेष की हम बात कर रहे हैं तो इसमें सबसे पहला आता है कुंभलगढ़। राजसमंद के स्थान विशेष के अंदर सबसे पहला आता है कुंभलगढ़। कुंभलगढ़ जो किला है इस किले का निर्माण महाराणा कुंभा द्वारा किया गया। <coughs> देखो दोस्तों, राजस्थान के जितने भी दुर्ग हैं, ठीक है, जितने भी किले हैं, उसको मैंने आपको राजस्थान कल्चर की क्लास के अंदर पढ़ा रखा है दोस्तों। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप राजस्थान कल्चर की क्लास में जाकर राजस्थान के सारे दुर्गों का एक बार जरूर से जरूर पढ़ें और उसी में आपको राजस्थान के दुर्गों से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी करवा रखे हैं, तो आपकी पढ़ाई बहुत स्ट्रांग होगी। पहले आप जो है चैप्टर को पढ़ें और उसके बाद उस चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को पढ़ें दोस्तों। ठीक है, तो हम अभी बात कर रहे हैं कुंभलगढ़ का किला। ये आप देख रहे हो दोस्तों, ये है कुंभलगढ़ का किला जिसका निर्माण महाराणा कुंभा द्वारा किया गया है। ठीक है, इसके अंत में एक कटारगढ़ है जिस जो महाराणा कुंभा का निवास स्थल था। ठीक है, और वो सबसे ज्यादा ऊंचाई पर बना हुआ है, इसलिए ही कटारगढ़ को मेवाड़ की आंख कहा जाता है दोस्तों। तो आओ देखते हैं क्या क्या पॉइंट इंपॉर्टेंट है। जो दुर्ग है, इस दुर्ग का निर्माण महाराणा कुंभा द्वारा किया गया है। इसका जो शिल्पीकार है वो शिल्पीकार है मंडन। ठीक है, इस दुर्ग को कटारगढ़ और मेवाड़ की आंख भी कहा जाता है।
महाराणा प्रताप का जन्म जो है वो इसी दुर्ग में हुआ था, कुंभलगढ़ दुर्ग में ही महाराणा प्रताप का जन्म हुआ था। हल्दी घाटी युद्ध के बाद प्रताप की राजधानी जो है वो कुम, राज कुंभलगढ़ ही रही थी दोस्तों। कुंभलगढ़ अभ्यारण्य जो है वो भेड़ियों के लिए प्रसिद्ध है और कुंभलगढ़ दुर्ग जो है वो हेमकूट पहाड़ी पर बना हुआ है दोस्तों। कौन सी पहाड़ी पर? हेमकूट पहाड़ी पर। ठीक है, तो आओ देखते हैं कुंभलगढ़ का किला। यह है कुंभलगढ़ का किला। इसका निर्माण कुम, महाराणा कुंभा द्वारा किया गया और इसके शिल्पीकार है मंडन। ये इंपॉर्टेंट है दोस्तों, बहुत ज्यादा इसको ध्यान रखना। जो कुंभलगढ़ दुर्ग है उसका शिल्पीकार कौन है? मंडन है। आजकल निर्माणकर्ता से ज्यादा जो है शिल्पीकार के बारे में पूछा जाता है। अगर आपसे पूछा जाएगा कि जो कुंभलगढ़ दुर्ग है इसके निर्माणकर्ता कौन है, तो आप बोलोगे कि जो है इसका निर्माण महाराणा कुंभा द्वारा किया गया। और अगर आपसे इसका पूछा जाए कि जो कुंभलगढ़ दुर्ग है इसका शिल्पीकार कौन है, तो आप बोलोगे दोस्तों मंडन है। ठीक है, इस दुर्ग को कटारगढ़ और मेवाड़ की आंख भी कहा जाता है। और जो कटारगढ़ है वो कुंभा का निवास स्थल था। कुंभा की हत्या भी जो उसके पुत्र उदा ने इसी कटारगढ़ दुर्ग में ही किया था दोस्तों। ठीक है, और कटारगढ़ दुर्ग को मेवाड़ की आंख कहा जाता था। कटारगढ़ दुर्ग में महाराणा कुंभा वहीं से अपने पूरे साम्राज्य पर ध्यान रखते थे, इसलिए ही कटारगढ़ को मेवाड़ की आंख कहा गया है दोस्तों। क्लियर है? आगे देखो, महाराणा प्रताप का जन्म भी जो है कुंभलगढ़ दुर्ग में ही हुआ था। हल्दी घाटी युद्ध के बाद महाराणा प्रताप ने महाराणा प्रताप ने कुंभलगढ़ को ही अपना राजधानी बनाया था। कुंभलगढ़ अभ्यारण्य भेड़ियों के लिए प्रसिद्ध है दोस्तों। और जो कुंभलगढ़ है वो कुंभलगढ़ हेमकूट दुर्ग पहाड़ी पर बना हुआ है। कौन से पहाड़ी पर? हेमकूट पहाड़ी पर बना हुआ है दोस्तों। अब हम बात करेंगे देवगढ़। देवगढ़ क्या है? देवगढ़ के आमेट के मध्य एक संकरी पट्टी है और इससे हमें खनिज, पन्ना खनिज प्राप्त होता है दोस्तों। देवगढ़ जो है, देवगढ़ के आमेट के मध्य एक संकरी पट्टी है और यहाँ से हमें पन्ना खनिज क्षेत्र है, यहाँ से हमें पन्ना खनिज प्राप्त होता है दोस्तों। फिर हम बात करेंगे चार भुजा। यहाँ पर चार भुजा नाथ जी का मंदिर है जो गोमती नदी के किनारे महाराणा मोकल द्वारा बनाया गया है।
यहाँ पर चार भुजानाथ जी का मंदिर है दोस्तों। किसका? चार भुजानाथ जी का मंदिर है, जो गोमती नदी के किनारे महाराणा मोकल द्वारा बनाया गया है। गोमती नदी के किनारे महाराणा मोकल ने बनाया है चार भुजानाथ का मंदिर। यह प्रसिद्ध देव झूलनी का मेला लगता है, जो इस मंदिर पर देव झूलनी का मेला लगता है दोस्तों। तो पहले हमने पढ़ा देवगढ़। देवगढ़ में आमेट के मध्य एक सकड़ी पट्टी है और उस पक, पट्टी के पट्टी में हमें जो है पन्ना खनिज क्षेत्र मिला है दोस्तों, पन्ना मिला है। दूसरा हम बात करते हैं चार भुजा। यहाँ पर चार भुजा नाथ जी का मंदिर है, ठीक है, और गोमती नदी के किनारे महाराणा मोकल द्वारा बनाया गया है। कहाँ पे है ये मंदिर? गोमती नदी के किनारे महाराणा मोकल द्वारा बनाया गया है और देव देव झूलनी एकादशी को यहाँ पर मेला लगता है दोस्तों। मोलेला गांव, जो मोलेला गांव है दोस्तों वो टेराकोटा कला के लिए प्रसिद्ध है दोस्तों। मूर्तियों की, नग्न मूर्तियों की जो कला होती है उसे टेराकोटा पद्धति, टेराकोटा कला कहा जाता है और ये मोलेला गांव जो है वो टेराकोटा कला के लिए प्रसिद्ध है दोस्तों। केलना संगमरमर की खनन क्षेत्र है। यह के, केलना से हमें संगमरमर के बहुत सारे जो है क्षेत्र प्राप्त हुए हैं दोस्तों। कहाँ पे? केलना में। आगे हम बात करेंगे खमनोर। खमनोर क्या है? बनास नदी के तट पर स्थित स्थित है। खमनोर जो है वो बनास नदी के तट पर स्थित है। यहाँ पे चेती गुलाब की खेती की जाती है दोस्तों। खमनोर जो है बनास नदी का उद्गम स्थल है। बनास नदी जो है वो खमनोर से ही उद्गम होती है और यहाँ पे चेती गुलाब की जाती है दोस्तों। क्लियर है? खमनोर जो है बनास नदी जो है उसका उद्गम जो है वो खमनोर से ही होता है। हल्दी घाटी महाराणा प्रताप की जयंती यहाँ मनाई जाती है। कहाँ पे? हल्दी घाटी में। किसकी जयंती? महाराणा प्रताप की जयंती। और मोहन श्री मोहन श्री माली द्वारा प्रताप संग्रहालय भी बनाया गया है। कहाँ पे? हल्दी घाटी में। पीपलाद का मंदिर और चेतक की समाधि प्रसिद्ध स्थल है दोस्तों। हल्दी घाटी क्या है? हल्दी घाटी में महाराणा प्रताप की जयंती मनाई जाती है। मोहन जी माली द्वारा प्रताप संग्रहालय बनाया गया है और पीपलाद का मंदिर और चेतक की समाधि प्रसिद्ध है दोस्तों। अब हम बात करेंगे नाथ द्वारा। नाथ द्वारा क्या है? यह स्थान अन्नकूट मेले व पिछवाई कला के लिए प्रसिद्ध है और वल्लभ संप्रदाय की प्रमुख पीठ है दोस्तों। जो नाथ द्वारा है।
वो अन्नकूट मेला और पिछवाई कला के लिए प्रसिद्ध है। कौन कौन सी? अन्नकूट कला और पिछवाई कला के लिए प्रसिद्ध है। और जो नाथ द्वारा है दोस्तों, वो नाथ संप्रदाय की, वल्लभ संप्रदाय की, नाथ नहीं, वल्लभ संप्रदाय की प्रमुख पीठ है दोस्तों, ठीक है। नाथ द्वारा वल्लभ संप्रदाय की प्रमुख पीठ है। अब एक बार हम इसका रिव्यू कर लेते हैं। स्थान विशेष पढ़ रहे हैं, इसमें हमने सबसे पहले पढ़ा है कुंभलगढ़। कुंभलगढ़ जो दुर्ग है इसका निर्माण महाराणा कुंभा द्वारा किया गया। इसका शिल्पीकार है मंडन। इस दुर्ग को कटारगढ़ और मेवाड़ की आंख भी कहा जाता है। महाराणा प्रताप का जन्म जो है वो कुंभलगढ़ दुर्ग में ही हुआ था। हल्दी घाटी युद्ध के बाद यह प्रताप की राजधानी रही थी दोस्तों, ठीक है। और हल्दी घाटी जो है, सॉरी कुंभलगढ़ दुर्ग जो है वो हेमकूट पहाड़ी पर बना हुआ है दोस्तों। कहाँ पे? हेमकूट पहाड़ी पर बना हुआ है। आगे देखो देवगढ़। देवगढ़ में आमेट के मध्य जो है एक पट्टी मिली है, उस पट्टी से हमें क्या मिलता है? पन्ना खनिज प्राप्त हुआ है दोस्तों। आगे देखो चार भुजा। यहाँ पर चार भुजानाथ जी का मंदिर है जो गोमती नदी के किनारे महाराणा मोकल द्वारा बनाया गया था दोस्तों। गोमती नदी किनारे महाराणा मोकल द्वारा। यहाँ पर प्रसिद्ध जो देव है, प्रसिद्ध देव झूलनी का मेला लगता है। देव झूलनी एकादशी को यहाँ पर मेला लगता है दोस्तों। क्लियर है? आगे देखो मोलेला गांव। मोलेला गांव जो है वो टेराकोटा कला के लिए प्रसिद्ध है दोस्तों। कौन सी कला? टेराकोटा कला के लिए प्रसिद्ध है। उसके बाद है केलना गांव। केलना जो है वो संगमरमर खनन क्षेत्र है दोस्तों। केलना जो है वो संगमरमर खनन क्षेत्र है। खमनोर, बनास नदी से, बनास नदी का उद्गम स्थल है खमनोर। जो बनास नदी है वो खमनोर से, खमनोर की पहाड़ी से ही इसका उद्गम होता है। और ख, और जो खमनोर है यहाँ पे चेती गुलाब की खेती की जाती है दोस्तों। किसकी खेती? चेती गुलाब की खेती की जाती है, ठीक है। ये खमनोर हो गया। अब देखो हल्दी घाटी। महाराणा प्रताप की जयंती हल्दी घाटी में मनाई जाती है। मोहन श्री मोहन श्री माली द्वारा प्रताप संग्रहालय, मोहन श्री माली द्वारा प्रताप संग्रहालय का जो है बनाया गया था। और यहाँ पर है पिपलाद ग्रह, पिपलाद मंदिर, तिलक की समाधि, चेतक की समाधि, पिपलाद मंदिर, चेतक की समाधि अन्य प्रसिद्ध स्थल है दोस्तों। नेक्स्ट है नाथ द्वारा। यह अन्नकूट और पिछवाई कला के लिए प्रसिद्ध है और वल्लभ संप्रदाय की प्रमुख पीठ है दोस्तों। आगे देखो दरीबा। दरीबा क्या होता है? तांबा खनन क्षेत्र होता है। दरीबा जो है वो तांबा खनन क्षेत्र है दोस्तों। फिर हम बात करेंगे गिलुंड। गिलुंड क्या है? यहाँ पर जो है ताम्रयुगीन सभ्यता के अवशेष मिले हैं दोस्तों। काकरोली सबसे बड़ी टायर ट्यूब बनाने की कार बनाने का जो कारखाना है वो काकरोली में है दोस्तों। दरीबा तांबा खनन क्षेत्र है गिलुंड, यहाँ पर ताम्रयुगीन सभ्यता के अवशेष मिले हैं। कांकरोजी, कांकरोली सबसे बड़ा टायर ट्यूब बनाने का कारखाना जो है आपको यहीं पे देखने को मिलेगा दोस्तों। सबसे बड़ा जो है टायर ट्यूब बनाने का कारखाना। कुंभलगढ़ अभ्यारण्य, इसे 1971 में राज्य सरकार ने वन्य जीव अभ्यारण्य घोषित कर दिया था। कब? सब, सब 1971 में ही घोषित कर दिया था। राजसमंद झील जो महाराणा राज सिंह ने उन्नीस सोलह सौ अठासी में इस झील का निर्माण कराया। मुआ झील पे आली जो राजसमंद झील है उस पे क्या है, अभिलेख है जिसे मेवाड़ का इतिहास लिखा हुआ है दोस्तों। देखो कुंभलगढ़ अभ्यारण्य, कुंभलगढ़ अभ्यारण्य क्या है, इसे 1971 में राज्य सरकार ने वन्य जीव अभ्यारण्य घोषित किया है दोस्तों। कब? 1997 में राज्य सरकार अन्य राज्य सरकार ने वन्य जीव अभ्यारण्य घोषित किया है। राज कराया था। राजसमंद झील जो है महाराणा राज सिंह ने 1668 के अंदर इस मंदिर का निर्माण कराया था। राजसमंद झील में अभिलेख है जिसे मेवाड़ के इतिहास की हमें जानकारी मिलती है दोस्तों। बनास नदी के निकट जो है वो गिलुंड सभ्यता का विकास हुआ। संगमरमर के खनन में राजसमंद प्रथम स्थान पर है। सर्वाधिक सड़कों का घनत्व वाला जिला राजसमंद है। कुंवर पृथ्वीराज की छतरी भी राजसमंद के अंदर है। यहाँ पर राजसमंद और ननद संबंध, राजसमंद और ननद सम, ननद संबंध जो दो झील है। दिवेर के युद्ध में छापामार प्रणाली के कारण ही महाराणा प्रताप की विजय हुई थी दोस्तों। 10 अप्रैल 1991 को उदयपुर से अलग होकर यह एक नया जिला बना दिया गया दोस्तों। गोगुंदा में महाराणा प्रताप का राज्याभिषेक हुआ था, हुआ था दोस्तों। और कुंभलगढ़ से कुंभलगढ़ कुंभलगढ़ से जो ठीक है देखो 10 अप्रैल 1991 में उदयपुर से अलग होकर नया जिला बनाया गया। गोगुंदा में महाराणा प्रताप का राज्याभिषेक हुआ था दोस्तों। कुंभलगढ़ में गोगुंदा के मध्य का क्षेत्र भोराट कहलाता है। गोगुंदा और कुंभलगढ़ के मध्य का क्षेत्र भोराट कहलाता है। कर्नल जेम्स टोड ने दिवेर के युद्ध को राजस्थान का मैराथन कहा है। कौन से युद्ध को? दिवेर के युद्ध को राजस्थान का मैराथन कहा है। दिव्या है दोस्तों। तो इसी टाइप से जो ये हमारा राजसमंद जिला है दोस्तों, ये कंप्लीट हो जाता है। एक बार हम इसका क्विक रिव्यू कर लेते हैं दोस्तों, ठीक है। राजसमंद का परिचय। राजसमंद जिले की जो आकृति है वो तिलक के समान है दोस्तों। राजसमंद को राजनगर भी कहा जाता है दोस्तों। राजसमंद की स्थापना 1676 में महाराजा राज सिंह के द्वारा किया गया था दोस्तों। और नगर का नाम जो है वो राम राजनगर रखा गया था, लेकिन इसी राजनगर का बाद में राजसमंद हो गया है दोस्तों, ठीक है।
आगे चलो, जो राजस्थान का साहित्य प्रसिद्ध नृत्य है वो कौन सा है? डांग नृत्य जो है वो राजस्थान का प्रसिद्ध नृत्य है दोस्तों। ठीक है, अब देखते हैं राजस्थान के स्थान विशेष। तो इसमें हम सबसे पहले देखेंगे कुंभलगढ़ का किला। ये देख पा रहे हो दोस्तों, यह है कुंभलगढ़ का किला। कुंभलगढ़ के किले का निर्माण महाराणा कुंभा ने कराया था। कुंभलगढ़ किले का जो जो वो है शिल्पीकार है वो मंडन है दोस्तों। और इसी दुर्ग के अंदर एक जो एक जो है सेंटर में एक दुर्ग बनाया गया है जिसमें जो है कुंभा का निवास स्थल है, उसे कटारगढ़ या मेवाड़ की आंख कहा जाता है दोस्तों। महाराणा प्रताप का जन्म जो है वो कुंभलगढ़ दुर्ग में ही हुआ था दोस्तों। हल्दी घाटी युद्ध के बाद यह प्रताप की राजधानी रही दोस्तों। ठीक है, कुंभलगढ़ अभ्यारण्य भेड़ियों के लिए प्रसिद्ध है दोस्तों, तो ध्यान रखना भेड़ियों के लिए कुंभलगढ़ अभ्यारण्य प्रसिद्ध है। कुंभलगढ़ दुर्ग जो है वो हेमकूट पहाड़ी पर बना हुआ है दोस्तों। कहाँ पे? हेमकूट पहाड़ी पर। देवगढ़, देवगढ़ से हमें पन्ना खनिज प्राप्त हुए हैं दोस्तों। चार भुजा, यहाँ पे चार भुजा नाथ जी का मंदिर है जो गोमती नदी के किनारे महाराणा मोकल द्वारा बनाया गया है दोस्तों। यहाँ पर प्रसिद्ध देव झूलनी का मेला लगता है दोस्तों। आगे देखो मोलेला गांव। मोलेला गांव जो है वो टेराकोटा पद्धति के लिए प्रसिद्ध है दोस्तों। ठीक है, आगे है केलना। केलना जो है संगमरमर खनन क्षेत्र है। खमनोर, खमनोर जो है बनास नदी का उद्गम स्थल खमनोर से होता है और यहाँ पे चेती गुलाब की खेती की जाती है दोस्तों। खमनोर क्या है? बनास नदी का यहीं पे उद्गम होता है, यहाँ से निकलती है और चेती गुलाब की खेती की जाती है दोस्तों। हल्दी घाटी, महाराणा प्रताप की जयंती हल्दी घाटी मनाई जाती है और मोहन श्री माली द्वारा, मोहन श्री माली द्वारा प्रतापगढ़ संग्रहालय मनाया, संग्रह, संग्रहालय बनाया गया है। प्रताप, प्रताप संग्रहालय बनाया गया है किसने? मोहन श्री माली द्वारा ने। ठीक है, आगे देखो पीपलाद का मंदिर चेतक का समाधि प्रसिद्ध मंदिर है। चेतक का समाधि जो है वो प्रसिद्ध मंदिर है दोस्तों। ठीक है, नाथ द्वारा क्या है? चेतक का, चेतक की समाधि का प्रसिद्ध स्थल है। हल्दी घाटी के अंदर महाराणा प्रताप की जयंती, मोहन श्री माली द्वारा प्रताप संग्रहालय और पीपलाद का मंदिर और चेतक की समाधि है। ठीक है, पॉइंट से क्लियर कर लो। आगे देखो नाथ द्वारा यह अन्नकूट महोत्सव और पिछवाई कला के लिए प्रसिद्ध है दोस्तों। दरीबा तांबा खनन क्षेत्र है। गिलुंड, यहाँ पर इसे ताम्रयुगीन सभ्यता के अवशेष मिले हैं गिलुंड में। काकरोली सबसे बड़ी टायर ट्यूब बनाने का कारखाना काकरोली में है। कुंभलगढ़ अभ्यारण्य, इसे 1971 में राज्य सरकार ने वन्य जीव अभ्यारण्य घोषित किया है दोस्तों। कब? 1971 में।
राजसमंद झील, महाराणा राज सिंह ने 1668 में इस झील का निर्माण कराया। राजसमंद झील पे अभिलेख है जिससे हमें मेवाड़ के इतिहास की जानकारी मिलती है दोस्तों। राजसमंद की नदियां में सबसे पहले है बनास नदी। इसका उद्गम जो है खमनोर की पहाड़ी से होता है और राज्य में बहने वाली सबसे लंबी नदी है बनास नदी। कुल 480 किलोमीटर बहती है दोस्तों। ठीक है, आगे देखो खा, खारी नदी टोंक को दो भागों में विभाजित करती है। आगे देखो खारी नदी, इसका उद्गम बिजरावल की बिजरावल बिज, बिजराल की पहाड़ी से होता है। टोंक में राजमहल राजमहल में त्रिवेणी संगम है। बनास नदी और खारी नदी और बनास नदी खारी नदी और जो है कोठा बनास नदी खारी नदी का जो है त्रिवेणी संगम बना हुआ है दोस्तों। कहाँ पे? जो है खारी नदी पे। कोठारी नदी, इस नदी का उद्गम दिवेर की घाटी से होता है। इस न, इसका जो उद्गम है वो दिवेर की घाटी से होता है। भीलवाड़ा से बनास नदी में मिल जाती है। भीलवाड़ा में बनास नदी मिल जाती है दोस्तों। इसका उद्गम दिवेर की घाटी से होता है। महत्वपूर्ण तथ्य, बनास नदी के तट पर गिलुंड सभ्यता विकसित हुई। संगमरमर के खनन में राजसमंद प्रथम स्थान पर है। सर्वाधिक सड़कों का घनत्व वाला जिला राजसमंद है। कुंवर पृथ्वीराज की छतरी भी आपको यहीं पे देखने को मिलेगी। दिवेर के युद्ध में छापामार प्रणाली के कारण महाराणा प्रताप की विजय प्राप्त हुई थी। 10 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यानबे में उदयपुर से अलग होकर यह नया जिला बनाया गया। गोगुंदा में महाराणा प्रताप का राज्याभिषेक हुआ था। कुंभलगढ़ से गोगुंदा के मध्य का क्षेत्र भोराट क्षेत्र कहलाता है। कर्नल जेम्स टोड ने दिवेर के युद्ध को तो राजस्थान का मैराथन और हल्दी घाटी युद्ध को कर्नल जेम्स टोड ने राजस्थान की थर्मोपली कहा है। दिवेर का युद्ध पंद्रह सौ बयासी में अमर सिंह प्रताप, महाराणा प्रताप और मुगल सेना के मध्य हुआ था दोस्तों। तो इसी तरह से जो राजस्थान का ये राजसमंद जिला है दोस्तों वो कंप्लीट हो जाता है। ठीक है, आ, आज अगर आपको कोई कंफ्यूजन है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों। ठीक है, आज के लिए क्लोज करते हैं दोस्तों। Thank you friend, have a nice day, bye bye.